हाई अब्रियों तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि CUT UG 2023 के registration process start हो चुके हैं बहुत से बच्चों ने registration करना start करती है और गलतियां भी शुरू करती हैं तो ऐसी major mistake जो आपको बिल्कुल नहीं करनी है while filling up CUT UG 2023 form वो मैं आपको अभी बता देता हूँ सबसे पहली गलती कि जब आप लोग CAST certificate upload करें या कोई भी EWS या OBC NCL certificate अपना upload करें तो make sure करना कि उसी format में हो और उसी date का हो जो कि information bulletin में मांगा गया है जैसे मैं date की बात करूं तो 1st April 2022 या उसके बाद का certificate मांगा गया है so you have to make sure the same और second major mistake जो बच्चे करने हैं और आपको बिल्कुल नहीं करनी है कि आपको एक course या एक university तक stick नहीं रहना है and you have to consider the eligibility criteria of a course for a particular university उस eligibility criteria को consider करते भी आपको अपना test combination डालना है course डालना है और universities डालना है कम से कम 10 course भर देना plus जितनी भी university में आप appear होना चाहते हो वो सभी की सभी भर देना क्योंकि ये मौका आपको फिर नहीं मिलने वाला तीसरी बड़ी गलती जो बच्चे कर रहे हैं और बहुत important mistake है वो ये है कि you have to make sure कि आपकी personal details बिल्कु सहीं हो चाहे वो आपका नाम है आपके मम्मी का नाम है आपने पापका का नाम है वो सारी की सारी गलतियां आपको नहीं करनी है यहाँ पर कुछ भी mistakes नहीं करनी है even spelling mistake आपको ध्यान डखनी है आपको ये make sure करना है कि आपके class 10th का certificate या आधार card का जो भी certificate में लिखावाय नाम वही नाम लिखना है एक-एक spelling एक-एक letter आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा क्यों और एक और गलती जो बच्चे करते हैं email ID और phone number इसको ignore करते हैं पर इस तो आर वेरी important because with the help of these two things NTA is going to communicate with you तो guys यह दोनों चीजों में बिलकूर भी गलती मत करना so these were the important mistakes या major mistakes मुझे बोलना पड़ेगा that you should not do while filling up CVT 2023 firm thank you very much